नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे प्रोजेक्ट का फ्रंट पेज बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक फ्रंट पेज बना के रखा है। बिल्कुल ऐसा ही एक फ्रंट पेज मैं आपको यहाँ पे बना के दिखाऊंगा, जिसको आप किसी भी प्रोजेक्ट या फिर प्रेजेंटेशन में as a front page use कर सकते हो। फ्रंट पेज बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक नया पेज लेना होगा। इसके लिए आप अपने कीबोर्ड से सी टी एन प्रेस करेंगे तो एक नया पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। फ्रंट पेज को डिज़ाइन करने के लिए पेज का एक बॉर्डर अप्लाई करूँगा और बॉर्डर अप्लाई करने के लिए आपको जाना होगा पेज लेआउट टैब में। पेज लेआउट टैब में आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए पेज बॉर्डर नाम का ऑप्शन आपको मिलेगा। क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बॉर्डर का स्टाइल, आपको जो स्टाइल पसंद हो वो स्टाइल आप यहाँ पे ले सकते हैं। मैंने ये वाला स्टाइल यहाँ पे अप्लाई किया। फिर एक कलर चूज़ करेंगे। यहाँ से आप कोई भी कलर को ऐड कर सकते हो आपके बॉर्डर के लिए। तो मैंने ये वाला कलर यहाँ पे अप्लाई किया। फिर यहाँ पे विड्थ है, मतलब कि आपका बॉर्डर का विड्थ आप यहाँ से चूज़ कर सकते हो। इसके बाद फिर एक बार ओके करेंगे। ओके करने के साथ ही देखिए यहाँ पे आपका पेज का एक बॉर्डर यहाँ पे अप्लाई हो गया है। अब मैं यहाँ पे टॉप पोर्शन में स्कूल का नाम ऐड करूँगा। इसके लिए आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में और इंसर्ट टैब से आपको क्लिक करना होगा Word आर्ट ऑप्शन में। यहाँ पे देखिए Word आर्ट ऑप्शन है जो कि टेक्स्ट ग्रुप के अंदर है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे Word आर्ट का स्टाइल आपको मिलेगा। आप किसी भी स्टाइल को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये वाला स्टाइल अप्लाई करूँगा। क्लिक करने के साथ ही Word आर्ट का विंडो ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको टेक्स्ट लिखना है। तो यहाँ पे मैं स्कूल का नाम लिखूँगा। आप यहाँ पे कोई भी नाम लिख सकते हो, आपके कॉलेज का नाम या फिर आपके कंपनी का नाम, आप कोई भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ से एक फॉन्ट स्टाइल ले लेंगे। आप कोई भी फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये वाला स्टाइल ले लूँगा। इसके बाद अगर आप चाहते हो तो साइज़ को भी यहाँ पे इंक्रीज़ कर सकते हो। ये साइज़ बॉक्स है, यहाँ से आप साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो। फिर एक बार आपको ओके में जाके क्लिक करना है। करने के साथ ही यहाँ पे आपका जो स्कूल का नाम है वो यहाँ पे देखिए मेरा वाला अप्लाई हो गया है। अभी यहाँ पे एक डॉट है जहाँ पे क्लिक करके इसको अभी हम यहाँ पे कार्व करेंगे। देखिए जितना नीचे खींचेंगे उतना ही ये Word आर्ट कार्व हो जाएगा या फिर राउंड शेप में आ जाएगा। तो आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद मैं जाऊँगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब से जाऊँगा टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन में। देखिए अरेंज ग्रुप के अंदर टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से टाइट में क्लिक करेंगे। करने के साथ ही ये ऑटो एडजस्ट हो जाएगा। ये देखिए अभी इसका हम थोड़ा कलर चेंज करेंगे। फिर से हम जाएंगे फॉर्मेट टैब में, फिर यहाँ से शेप फील्ड में क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे कोई भी कलर को अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने ये वाला कलर यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। फिर मैं यहाँ पे शेप आउटलाइन में क्लिक करूँगा और यहाँ से नो आउटलाइन में क्लिक करके आउटलाइन को रिमूव कर दूंगा। तो अब मैं पेज को थोड़ा छोटा करूँगा। नीचे यहाँ पे एक माइनस साइन है जहाँ पे क्लिक करके आप पेज को छोटा कर सकते हो। Word आर्ट के बीच में जो डॉट है यहाँ पे क्लिक करके और थोड़ा कर्व कर लेंगे तो देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। अभी डाउन एरो प्रेस करके इसको थोड़ा नीचे लेके आएंगे। ये हो गया। अब मैं यहाँ पे ठीक Word आर्ट के बीच में मतलब कि नीचे एक फ़ोटो ऐड करूँगा। इसके लिए मैं जाऊँगा इंसर्ट टैब और यहाँ से क्लिप आर्ट में जाके एक बार क्लिक करूँगा। क्लिक करने के साथ ही राइट साइड में एक क्लिप आर्ट का विंडो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे सर्च फॉर इसमें क्लिक करके मैं लिखूँगा कंप्यूटर। कंप्यूटर कंप्यूटर लिखने के बाद यहाँ पे गो पे जाके क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ही देखिए यहाँ पे कंप्यूटर रिलेटेड बहुत सारा फोटो यहाँ पे आ गया है। जस्ट किसी भी एक फ़ोटो में आपको जस्ट एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही वो आपके पेज में ऐड हो जाएगा। फिर मैं जाऊंगा फॉर्मेट टैब में और फॉर्मेट टैब के अंदर से टेक्स्ट रैपिंग ऑप्शन में आपको जाना है। टेक्स्ट रैपिंग में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे टाइट में क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके इच्छा अनुसार आप कहीं पे भी आपके फ़ोटो को सेट कर सकते हो। फिर मैं नीचे यहाँ पे माउस पॉइंटर को सेट करके अलाइनमेंट को सेंटर कर लूँगा। ये देखिए सेंटर अलाइनमेंट, जहाँ पे क्लिक करके अलाइनमेंट को आप सेंटर कर सकते हो। ठीक है, अभी एक बढ़िया सा फॉन्ट स्टाइल ले लेंगे यहाँ से चूज़ करके। ये मैंने एक फॉन्ट स्टाइल ले लिया और उसके बाद साइज़ को भी थोड़ा इंक्रीज़ कर देंगे। अभी मैं यहाँ पे नेम और बाकी डिटेल्स को ऐड करूँगा। तो सबसे पहले मैं लिखूँगा नेम, फिर यहाँ पे कुछ ब्लैंक स्पेस छोड़ेंगे, फिर नीचे एंटर करके हम लिखेंगे क्लास, फिर एंटर करके नीचे आएंगे और लिखेंगे रोल नंबर और लास्ट में लिखेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर। तो यहाँ पे मेरा front page का सेंटर का काम कंप्लीट हो गया। अभी मैं नीचे कर्सर को सेट करके डेट और सिग्नेचर का एक जगह ऐड करूँगा। पहले मैं यहाँ पे एक फॉन्ट यूज़ करूँगा जो कि फॉन्ट बॉक्स से मेरे को चूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे एक फॉन्ट स्टाइल ले लिया और यहाँ से साइज़ को भी थोड़ा इंक्रीज़ कर देंगे। फिर नीचे लिखेंगे डेट और एक हाइपन डालेंगे और राइट साइड में जाके लिखेंगे सिग्नेचर। हो गया। अभी सिग्नेचर के ऊपर एक लाइन ऐड करेंगे। इसके लिए हम जाएंगे इंसर्ट टैब और इंसर्ट टैब से यहाँ पे शेप नाम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा जहाँ पे क्लिक करना है। तो शेप में क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए लाइन ऑप्शन आपको मिलेगा जहाँ पे आपको क्लिक करना है और सिग्नेचर के ऊपर शिफ्ट प्रेस करके आपको यहाँ पे ड्रॉ कर देना है। ये हो गया। अभी देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है।
ये ऑलमोस्ट मेरा फ्रंट पेज जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब मैं यहाँ पे क्लिप आर्ट का जो विंडो है इसको क्लोज कर दूंगा और अपना जो फ्रंट पेज है इसका एक बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ऐड करेंगे। बैकग्राउंड कलर ऐड करने के लिए हमको जाना होगा पेज लेआउट टैब में और यहाँ से आपको पेज कलर में जाके क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बहुत सारे कलर का ऑप्शन मिलेगा। किसी भी कलर में क्लिक करके आप बैकग्राउंड कलर अप्लाई कर सकते हो। मैं यहाँ पे पेज बैकग्राउंड में दो कलर का इफेक्ट यूज़ करूँगा, इसीलिए मैं यहाँ पे फिल इफेक्ट ऑप्शन में क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे ग्रेडियंट में आपको टू कलर्स चूज़ करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको colour one and colour two choose करना है। तो कलर वन मैं यहाँ पे वाइट ही रखूँगा और कलर टू में मैं यहाँ पे ये वाला कलर को चूज़ कर दूंगा। फिर नीचे से आप कोई भी वेरिएंट को चूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे ये वाला चूज़ करूँगा और एक बार ओके में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए मेरा बैकग्राउंड जो है फ्रंट पेज का वो यहाँ पे अप्लाई हो गया है। यहाँ पे मेरा फ्रंट पेज का पूरा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। आप चाहो तो ऐसा फ्रंट पेज आपके प्रोजेक्ट या फिर प्रेजेंटेशन में यूज़ कर सकते हो। तो यह था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप प्रोजेक्ट का फ्रंट पेज इजीली बना सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.